नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आप सबके बिहार शिक्षक भर्ती एग्जाम के लिए पॉलिटी की रिवीजन क्लास है। इसमें हम क्या कर रहे हैं, बिहार शिक्षक भर्ती में अभी तक जो एग्जाम हुए उसमें कैसे क्वेश्चन पूछे गए प्रीवियस ईयर में और कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, करंट में क्या चीज़ें चर्चा में रही, उससे जुड़े स्टैटिक जीके को डिस्कस करेंगे। अगर आप बिहार शिक्षक भर्ती, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर आपके एग्जाम में पॉलिटी से क्वेश्चन आते हैं तो क्लास आप सबके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। आज की क्लास में हम संविधान के प्रमुख अनुसूचियों के बारे में, इसके साथ साथ संविधान के जो विदेशी स्रोत हैं उन सब के बारे में डिस्कस करेंगे और कुछ चीज़ें पॉलिटी की जो करंट में चर्चा में चल रही हैं उन पर भी हम डिस्कस करेंगे। तो अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं एक मोटिवेशनल क्वोट के साथ। मंजिल मिले ना मिले ये तो मुकद्दर की बात है, पर हम कोशिश ना करें ये गलत बात है। जो टाइम है इसी टाइम का यूटिलाइज करिए। अब जो टाइम आपके पास है यही टाइम हर इंसान के पास है। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि इस टाइम पे आप बहाने बनाते रहिए या इस टाइम पे कोसते रहिए कि मेरे पास टाइम नहीं है, मैंने तैयारी नहीं की, या जो टाइम है इसी टाइम को यूटिलाइज करिए, जो संसाधन है आपके पास उसी से शुरू करिए और अपना अपने माँ बाप का सपना पूरा करिए। संविधान की अनुसूची, जो हमारा मूल संविधान बनाता है, तो मूल संविधान में हमारी आठ अनुसूची थी। अब वर्तमान में कितनी? बारह अनुसूची। तो नौवीं अनुसूची, दसवीं अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची और बारहवीं अनुसूची को हमने क्या किया था, अलग अलग संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा था। जैसे नौवीं अनुसूची को हमने पहला संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा जोड़ा था। दसवीं अनुसूची को हमने बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी के द्वारा जोड़ा गया था, जिसमें दल बदल कानून का उल्लेख किया गया है। ग्यारहवीं अनुसूची को तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था, जिसमें पंचायत को उल्लेख किया गया है। चौहत्तरवीं अनुसूची को चौहत्तरवीं जो चौहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से हमने बारहवीं अनुसूची को जोड़ा था, जिसमें नगर निकाय का उल्लेख किया गया है। पंचायत के अंतर्गत आपके उनतीस विषय हैं, नगर निकाय के अंतर्गत अठारह विषय हैं। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे चीज़ें थोड़ी स्पीड से चलेंगी क्योंकि आपको रैपिड रिवीजन क्लास है। इसके अलावा यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए मैं एक जीके जीएस की सीरीज चला रही हूँ, उस सीरीज को जरूर देख लेना, वो आप सबके एग्जाम के लिए भी बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। देखते हैं पहली अनुसूची, हमारे मूल संविधान में आठ अनुसूची थी, वर्तमान में बारह अनुसूचियां हैं। पहली अनुसूची में केंद्र और राज्य शासित प्रदेश, भारत अर्थात इंडिया, इसके उल्लेख किया गया है। हमारे संविधान में भारत और इंडिया दोनों नामों का उल्लेख किया गया है। जो हमारे यहाँ पर भारत में राज्यों का संघ होगा, कैसा संघ है? अविनाशी संघ है। अविनाशी का मतलब क्या होता है? कोई भी राज्य चाहे तो कभी भी भारत से अलग नहीं हो सकता। हमारे यहाँ पे संघ कैसा? विनाशी राज्यों का अविनाशी संघ लिखा गया है। विनाशी राज्यों का अविनाशी संघ का मतलब क्या होता है? हमारे यहाँ राज्यों का विनाश कर सकते हैं, हम चाहें तो उत्तर प्रदेश को विभाजन करके दो नए राज्यों का गठन कर सकते हैं, उत्तराखंड से दो राज्यों का गठन कर सकते हैं, हम चाहें तो उत्तराखंड और यूपी को एक साथ मिला सकते हैं। मतलब हम राज्य का विनाश कर सकते हैं, राज्य का विघटन कर सकते हैं, लेकिन हम भारत का विघटन नहीं कर सकते। हम ऐसा नहीं कर सकते कि भारत से हम दो भारत बना दें, नहीं, एक इंडिया एक भारत बना दें, नहीं। हमारे संविधान में लिखा गया विनाशी राज्यों का अविनाशी संघ, और हमारे संविधान में भारत और इंडिया दोनों नामों का उल्लेख किया गया है। संविधान की दूसरी अनुसूची में, दूसरी अनुसूची में वेतन भत्ते और विशेषाधिकारों का उल्लेख किया गया है कि भाई राष्ट्रपति को कितना मिलेगा, राज्यपाल का वेतन का, लोकसभा अध्यक्ष उपाध्यक्ष का वेतन, विधान परिषद के सभापति, इन सब के वेतन का उल्लेख किया गया है। भारत के राष्ट्रपति का उल्लेख हमारे संविधान में कहाँ पे किया गया है? अनुच्छेद बावन में भारत के राष्ट्रपति का उल्लेख किया गया है। भारत के राष्ट्रपति का वेतन जो होता है संचित निधि पर भारित होता है। राज्यपाल, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत काम करता है। इसके साथ साथ लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा आपसे इम्पोर्टेंट है क्योंकि आप सबको पता है कि अभी क्या हो रहा है, अठारहवीं लोकसभा का चुनाव हो रहा है। अठारहवीं लोकसभा का चुनाव सात चरणों में आयोजित हो रहा है, जो कि 19 अप्रैल से स्टार्ट हुआ था। इसके वोटिंग के रिजल्ट कब आएंगे? चार जून को आएंगे। तो आपकी पहली लोकसभा का गठन कब किया हुआ था? तो पहली लोकसभा का गठन आपके उन्नीस सौ इक्यावन बावन में किया गया था। लोकसभा का उल्लेख हमारे संविधान में किसमें? अनुच्छेद 81 में लोकसभा का उल्लेख किया गया है। 79 में संसद का उल्लेख किया गया, 80 में राज्यसभा का उल्लेख किया गया। संसद के तीन अंग होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। अभी हमारे यहाँ पे क्या हो रहा है, अठारहवीं लोकसभा का चुनाव चल रहा है। हमारे यहाँ पे जो सत्रहवीं लोकसभा चुनाव है, सत्रहवीं लोकसभा थी, इसका समय सीमा टाइम कब से समाप्त हो जाएगा? 16 जून 2024 को हमारी जो सत्रहवीं लोकसभा ये समाप्त हो जाएगी। पहली लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? पहली लोकसभा के अध्यक्ष थे जीवी मावलकर जी। लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? मीरा कुमार जी। मीरा कुमार जी लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष थी। वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला जी, जो कि कोटा बूंदी राजस्थान से सांसद भी हैं। इसके बाद सर लोकसभा का कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष होता है। लोकसभा आपका निम्न सदन होता है। लोकसभा आपका अस्थायी सदन होता है। लोकसभा का विघटन समय से पूर्व भी किया जा सकता है। अगर अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया तो पूरी लोकसभा को इस्तीफा देना होगा। अविश्वास प्रस्ताव को हमारे संविधान में कहाँ पे उल्लेख? अनुच्छेद पचहत्तर में अविश्वास प्रस्ताव को उल्लेख है। अब ये सारी चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट क्यों? क्योंकि ये सारी चीज़ें करंट में चल रही हैं। अविश्वास प्रस्ताव भी विपक्ष लेके आया था। नेता प्रतिपक्ष कौन है? अधीर रंजन चौधरी आपके नेता प्रतिपक्ष है लोकसभा के, ध्यान रखिएगा।
इसके साथ साथ कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि जैसे आपका लोकसभा है तो लोकसभा में क्या होता है कि कब विघटन कर सकते हैं? अगर अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया तो लोकसभा को विघटन होगा। लोकसभा मंत्रिपरिषद के प्रति क्या होती है? उत्तरदायी होती है, ध्यान रखिएगा। आगे राज्यसभा, राज्यसभा का कार्यकाल कितना होता है? राज्यसभा का कार्यकाल छह वर्ष होता है। राज्यसभा का हमारे संविधान के अनुच्छेद अस्सी में उल्लेख किया गया है। राज्य के विधानसभाओं के अध्यक्ष कौन होते हैं? मुख्यमंत्री होते हैं। ये चीजें हम अलग अलग आके डिस्कस करेंगे। अब आगे देख लेते हैं नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कैग का उल्लेख हमारे संविधान में कहाँ पे है? सेवेंटी सिक्स में क्या किया गया? कैग का उल्लेख किया गया। आगे तीसरी अनुसूची में शपथ या प्रतिज्ञान का उल्लेख किया गया। शपथ या प्रतिज्ञान का मतलब क्या होता है? अगर कोई भी व्यक्ति आस्तिक है तो कहते हैं मैं गीता के प्रति शपथ लेता हूँ, मैं बाइबल के शपथ लेता हूँ, मैं कुरान की शपथ लेता हूँ। लेकिन अगर कोई एक ऐसा व्यक्ति जो नास्तिक है तो क्या करता है? प्रतिज्ञान, मैं स्वयं के प्रति प्रतिज्ञान लेता हूँ कि मैं अपने कर्तव्यों को निर्वहन करूंगी। तो ये इसलिए क्या होता है, हमारे संविधान की तीसरी अनुसूची में शपथ और प्रतिज्ञान का उल्लेख किया गया है। लेकिन यहाँ पे दो पॉइंट समझते हैं, एक तो हमारी राष्ट्रपति, एक उपराष्ट्रपति, एक राज्यपाल, इन तीनों की शपथ का उल्लेख हमारे संविधान की तीसरी अनुसूची में नहीं किया गया। हमारे संविधान की तीसरी अनुसूची में संसद के निर्वाचित उम्मीदवारों का, संसद के सभी सदस्यों का, भारत के केंद्रीय मंत्री का, राज्य विधानमंडल के निर्वाचन का, राज्य विधानमंडल के सदस्यों का, राज्य मंत्री का, इन सब की शपथ का उल्लेख है। केवल तीन लोगों की शपथ का उल्लेख नहीं किया गया, एक राष्ट्रपति, एक उपराष्ट्रपति, एक आपका राज्यपाल, क्योंकि इनकी शपथ का उल्लेख इनसे जुड़े अनुच्छेद में अलग से किया गया है। चौथी अनुसूची, चौथी अनुसूची में राज्यसभा में सीटों के आवंटन का उल्लेख किया गया है कि भाई राज्यसभा में सीटों का आवंटन कैसे करेंगे, उसका उल्लेख हमारे संविधान की चौथी अनुसूची में किया गया है। पांचवी अनुसूची में एस सी एस टी क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण का उल्लेख किया गया है। छठवीं अनुसूची में मुख्य रूप से आपके चार राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों का प्रशासन का उल्लेख, असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, इन चार राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन का उल्लेख। जैसे आप कुछ जनजातीय क्षेत्रों वाले राज्यों में जाते हैं तो कई बार देखते हैं कि आप उधर जाते हैं तो आपको क्या होता है, इनर लाइन परमिट लेना पड़ता है। जो इनर लाइन परमिट लेना पड़ता है ये किस लिए? क्योंकि वो जनजातीय क्षेत्रों की सभ्यता का हम संरक्षण कर सके, उनकी सभ्यता में कोई दिक्कत ना हो। सातवीं अनुसूची में, सातवीं अनुसूची में केंद्र और राज्य के मध्य शक्तियों का विभाजन किया गया है। ये शक्तियों का विभाजन तीन सूचियों में किया गया है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। संघ सूची में कानून बनाने का अधिकार केंद्र सरकार के पास है, राज्य सूची में कानून बनाने का अधिकार राज्य सरकार के पास है, समवर्ती सूची में कानून केंद्र और राज्य सरकार दोनों बना सकती हैं। अगर एक ऐसी स्थिति आती है कि दोनों कानून बना देती हैं तो उस टाइम पे क्या होगा, केंद्र सरकार का कानून मान्य होगा। जैसे आपका शिक्षा, शिक्षा हो गया, वन हो गया, जनसंख्या हो गया, ये सब किसमें, समवर्ती सूची में। पहले ये सब राज्य सूची में थी, लेकिन हमने बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा इन सबको राज्य सूची से निकालकर समवर्ती सूची में रखा था। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस को मिनी संविधान संशोधन भी कहते हैं। इसके माध्यम से हमने पहली बार प्रस्तावना में भी संशोधन किया था। क्लियर? समवर्ती सूची हमने ली कहाँ से? समवर्ती सूची हमने ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया हुआ है। आठवीं अनुसूची आठवीं अनुसूची में भाषाओं का उल्लेख किया गया है। वर्तमान में हमारी आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है। लेकिन जो हमारा मूल संविधान था, मूल संविधान में चौदह भाषाओं का उल्लेख किया गया था। उसके बाद की भाषाओं को हमने क्या किया? अलग अलग टाइम पे संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा है। जैसे इक्कीसवां संविधान संशोधन के द्वारा हमने पंद्रहवीं भाषा के रूप में क्या किया था? सिंधी को जोड़ा था। इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद हमने इकहत्तरवां संविधान संशोधन किया। इकहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से हमने नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी तीन और भाषाओं को जोड़ा। पहले हमारी चौदह भाषा थी, फिर हमने सिंधी को जोड़ा, पंद्रह हो गई। अब पंद्रह के बाद हमने तीन और भाषाओं को जोड़ा, अब आपकी कितनी होगी? अठारह भाषाएँ हो गई। इसके बाद हमने बानवेवा संविधान संशोधन करते हैं। बानवेवा संविधान संशोधन के माध्यम से हम क्या करते हैं? चार और भाषाओं को जोड़ते हैं। ये जो हम चार भाषाएँ जोड़ते हैं, बोडो, डोंगरी, मैथिली और संथाली, इस प्रकार से हमारे संविधान के आठवीं अनुसूची में कुल बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है। इन बाईस भाषाओं को एक बार देख लीजिएगा। आपकी असमिया है, कश्मीरी है, मराठी है, सिंधी है। मराठी कौन सी भाषा है? तेरहवीं भाषा है। सिंधी कौन सी है? उन्नीसवीं भाषा है। इस वैसे सिंधी को हमने कौन सी पंद्रहवीं भाषा के रूप में जोड़ा था, इसलिए ध्यान रखिए यहाँ पे नंबर के सीक्वेंस में दिया गया है। असमिया, कश्मीरी, मराठी, सिंधी, ये सब का उल्लेख हमारे संविधान में किया गया है। इसके बाद आपकी बंगाली है, बोडो है, डोंगरी है, गुजराती है, हिंदी है, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, कन्नड़, उड़िया, पंजाबी, नेपाली, संस्कृत, संताली, तमिल, तेलुगु, उर्दू, एक आपकी राजस्थानी, एक अंग्रेजी। ये अक्सर पूछता है, इनका हमारे संविधान की आठवीं अनुसूची में उल्लेख नहीं किया गया। अंग्रेजी का भी नहीं और राजस्थानी का भी हमारे संविधान की आठवीं अनुसूची में उल्लेख नहीं किया गया। नौवीं अनुसूची नौवीं अनुसूची आपके भूमि सुधार और जमींदारी प्रथा के उन्मूलन से जुड़ी है। नौवीं अनुसूची को हमने पहला संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा जोड़ा था। इसमें हमने एक और चीज जोड़ी थी, न्यायिक समीक्षा। कोर्ट चाहे तो अपने फैसले की ही न्यायिक पुनरावलोकन कर सकते हैं, न्यायिक समीक्षा कर सकता है। क्लियर हो गया? दसवीं अनुसूची दसवीं अनुसूची को हमने बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी के द्वारा जोड़ा था। इसके माध्यम से हमने दल बदल कानून का निर्माण किया गया था। ग्यारहवीं अनुसूची ग्यारहवीं अनुसूची में हमने क्या किया था? पंचायत को स्थान दिया था। ग्यारहवीं अनुसूची के लिए हमने एक संविधान संशोधन किया था, तिहत्तरवां संविधान संशोधन, जो कि 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को लागू हुआ था। इसीलिए हम 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस के रूप में मनाते हैं। पंचायत के अंतर्गत कितने विषय हैं? तो पंचायत के अंतर्गत उनतीस विषय हैं। क्लियर हो गया? बारहवीं अनुसूची बारहवीं अनुसूची को हमने क्या किया था? चौहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा था, जिसमें नगर पालिका नगर निकाय को उल्लेख किया गया है। नगर पालिका के अंतर्गत कितने विषय आते हैं? तो नगर पालिका के अंतर्गत आपके अठारह विषय आते हैं।
अब हमारे संविधान के कुछ स्रोत हैं। देखिए, हमारे संविधान निर्माण में संविधान के मुख्य रूप से दो स्रोत हैं, एक था देसी स्रोत, एक विदेशी स्रोत। देसी स्रोत के अंतर्गत हमने बहुत सारे अनुच्छेद, बहुत सारी चीजें अपने भारत शासन अधिनियम के द्वारा लिखी थी। कुछ हमारे विदेशी स्रोत थे कि हमने दूसरे देश के संविधान से बहुत सारी चीजें ली थी। तो आज हम भारत के विदेशी स्रोत के बारे में जानते हैं। जैसे ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से हमने क्या लिया है? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से हमने समवर्ती सूची लिया है। व्यापार वाणिज्य के समागम की स्वतंत्रता का उल्लेख किया है। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, अनुच्छेद 108 में उल्लेख है, किसी कारणवश अगर संसद नहीं चल रही तो राष्ट्रपति संयुक्त बैठक बुला सकता है। इसका उल्लेख हमारे संविधान के कहाँ है? अनुच्छेद 108 में क्या क्या है। ये चीजें हमने कहाँ से ली? ऑस्ट्रेलिया से ली है। अगर आपको स्पीड ज़्यादा लग रही हो तो आप स्पीड को कम कर सकते हैं, लेकिन आपको ये सारे पॉइंट याद होने चाहिए, ध्यान रखिएगा। कनाडा, कनाडा से हमने क्या किया, एक संघीय व्यवस्था को लिया था। इसके साथ साथ औषिक शक्तियाँ, मैंने आपको बताया कि सातवीं अनुसूची में हमने केंद्र और राज्य की शक्तियों को विभाजन तीन प्रकार से किया था, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। लेकिन कुछ ऐसे विषय हो गए जो भाई हमने ना संघ सूची में रखे, ना ही राज्य सूची में रखे, ना ही समवर्ती सूची में। अब मान लीजिए आज क्या हो रहा है, एआई से जुड़े बहुत सारे अपराध भी हो रहे हैं, साइबर क्राइम हो रहा है और अलग अलग चीज़ें कि आज हो रहे हैं ना, साइबर क्राइम हो रहा है, एआई से जुड़े अपराध हो रहे हैं। जब हमारा संविधान बन रहा था तब तो हमें नहीं पता था ना कि साइबर क्राइम भी हो सकता है, एआई से जुड़े बहुत सारे अपराध हो रहे हैं, इन पे हमें कंट्रोल करने के लिए कानून बनाने की ज़रूरत पड़ेगी। तब हमारे संविधान निर्माताओं ने सोचा कि अगर कोई ऐसी बात होती है जिस पे हमें कानून बनाने की ज़रूरत है तो फिर हम क्या करेंगे, उसको अवशिष्ट विषय में रख दिया कि भाई उसे आप क्या करिए, अवशिष्ट विषय में रखिए। अवशिष्ट विषय में कानून बनाने का अधिकार किसके पास है? केंद्र सरकार के पास है। इसके साथ साथ राज्यपाल की नियुक्ति, कि राज्य के राज्यपालों की नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति करता है, कैसे करता है, इसका उल्लेख भी हमारे ने कनाडा के संविधान से लिया है। उच्चतम न्यायालय का सलाहकार क्षेत्र कि भाई सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 140 के तहत क्या कर सकता है, सलाह दे सकता है। राष्ट्रपति चाहे तो सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकता है और सुप्रीम कोर्ट सलाह देने के लिए बाध्य नहीं है, ना ही राष्ट्रपति इनकी सलाह मानने को बाध्य है, लेकिन जरूरत पड़े तो सलाह ले सकते हैं। क्लियर। आयरलैंड से, आयरलैंड से हम राज्य की नीति निर्देशक तो डीपीएसपी को लिया है। राष्ट्रपति की निर्वाचन विधि, क्या हमारे पे राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है, एकल संक्रमणीय मत पद्धति से होता है। ये सब हमने कहाँ से लिया, आयरलैंड से लिया है। राज्यसभा के लिए सदस्यों को नामांकन जो करते हैं, ये भी हमने कहाँ से लिया, आयरलैंड से। जापान से हमने विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया लिया है। ये सारी चीज़ें आपको याद होंगी, लेकिन एक बार मैं रिवाइज कर लीजिएगा। सोवियत संघ रूस से हमने क्या लिया, एक तो हमने मौलिक कर्तव्य लिए और हमारी प्रस्तावना में तीन प्रकार के आदर्शों की बात की गई है, तीन प्रकार के न्याय की बात की गई, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक न्याय। ये हमने सोवियत संघ रूस के संविधान से लिया है।
ब्रिटेन से ब्रिटेन से हमने संसदीय सरकार ली है, विधि का शासन लिया है, विधायी प्रक्रिया ली है, एकल नागरिकता ली है, कैबिनेट प्रणाली, रीट व्यवस्था ली है, संसदीय विशेषाधिकार और द्विसदनीयात्मक व्यवस्था, ये सारे ब्रिटेन के संविधान से लिया है। अमेरिका से हमने फंडामेंटल राइट, मौलिक अधिकार लिए हैं, न्यायपालिका की स्वतंत्रता ली है, न्यायिक समीक्षा ली है, राष्ट्रपति पर महाभियोग लगा के उसको उसके पद से हटाना, उच्चतम न्यायालय और हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस को हटाना, उपराष्ट्रपति का पद, ये सारी चीजें हमने संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया हुआ है। वाइमर, वाइमर जर्मनी का संविधान, जर्मनी से हमने क्या लिया है? आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों के निलंबन। हमारे यहाँ पे तीन प्रकार का आपातकाल लगता है, राष्ट्रीय आपातकाल, राज्य आपातकाल जिसे हम राष्ट्रपति शासन भी कहते हैं, और वित्तीय आपातकाल। अनुच्छेद तीन सौ बावन में आपका राष्ट्रीय आपातकाल का उल्लेख किया गया है। तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन या राज्य आपातकाल का उल्लेख किया गया है। तीन सौ साठ में वित्तीय आपातकाल का उल्लेख किया गया है। राष्ट्रीय आपातकाल हमारे यहाँ पे तीन बार लग चुका है। वित्तीय आपातकाल अभी तक हमारे भारत में एक भी बार नहीं लगा। फ्रांस, फ्रांस से हमने क्या लिया? गणतंत्र की व्यवस्था, प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के आदेश फ्रांस से लिए। दक्षिण अफ्रीका से राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन और भारतीय संविधान में संशोधन की प्रक्रिया। जिसे राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन कैसे होता है? अप्रत्यक्ष रूप से होता है। आपके चुने हुए प्रतिनिधि ही राज्यसभा के सदस्यों को चुनते हैं, जबकि लोकसभा का निर्वाचन कैसे होता है? प्रत्यक्ष रूप से। आप डायरेक्ट वोट डालते हैं ना, तो लोकसभा का प्रत्यक्ष होता है, राज्यसभा का अप्रत्यक्ष। अब भारत शासन अधिनियम से हमने क्या क्या लिया है, ये भी कई बार आपके एग्जाम में पूछता है। तो भारत शासन अधिनियम से हमने संघीय योजना ली है, राज्यपाल का कार्यालय, हमारे यहाँ पे न्यायपालिका कैसी होगी, लोक सेवा आयोग कैसा होगा, आपातकाल के प्रावधान कैसे होंगे, प्रशासनिक विवरण, ये सारी चीजें हमने भारत सरकार अधिनियम 1935 से लिया। तो आज की क्लास में हमने इतने पॉइंट डिस्कस किए। नेक्स्ट क्लास में हम प्रस्तावना के बारे में उससे आगे के पॉइंट डिस्कस करेंगे। वीडियो कैसा लगा इसका फीडबैक कमेंट सेक्शन जरूर जरूर दीजिएगा। आज की क्लास में आपको आंसर बताना है। सबसे पहला आंसर बताना है लोकसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे, लोकसभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, और लोकसभा और संसद से जुड़े महत्वपूर्ण आर्टिकल के बारे में और राष्ट्रपति की शपथ का उल्लेख कहाँ किया गया। इन सारे क्वेश्चन के आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिए। वीडियो कैसा लगा फीडबैक कमेंट सेक्शन द्वारा जरूर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, दूसरे फ्रेंड के साथ शेयर करिए।